नमस्का दोस्तों मेरा नम है तापसर आप देगर इस जीटेगी टेव चनल दोस्तों आज मैं आप लोगों को देखाऊंगा कि कैसे आप डिजिटल क्लोग बना सकते अनुनो नाजो को यूज़ करके तो चलिए सुरू करते तो दोस्तों डिजिटल क्लोग बनाने के लिए सबसे पहले चाहिए एक कॉंट्रोलर बोर्ड तो हम लोग पहले कॉंट्रोलर बोर्ड को बनाएंगे तो कॉंट्रोलर बोर्ड बनाने के लिए आपको चाहिए एक अनुनो नैनो एक RTC मॉडूल आप DS321 जो RTC मॉडूल है उसके साथ चाहिए एक भेरो बोड और चाहिए तीन स्वीच तो तीन स्वीच लगते हैं आपको जो टाइम है उसको सेट करने के लिए तो दूस्तों आभी जो आप लोग देख रहे हैं अपका कॉंट्रूलर बोड का कनेक्शन डाग्रम मतलब अपका एंड़ो नैनो और RTC मॉडूल के साथ कानेक्टिविटी कैसे होंगे उसका पूरा डिटर्स डाग्रम में है उसको देखके हम लोग पहले कॉंट्रूलर को बन हुआ है झाल-मार्ञट झाल झाल दोस्तों अभी आप देख सकते हैं कि हम लोगों का जो कांट्रोलर बोर्ड है और कॉंप्लीट रेडी हो चुका है अभी हम लोग इसके साथ डिस्प्ले का कनेक्टिविटी करेंगे और इसमें से आउट पूल लेंगे तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग मैक्स 729 का फोरिन ओवन डिस्प्ले बोर्ड यूस करेंगे या डिस्प्ले मोडूल यूस करेंगे तो इसमें डिस्प्ले में 5 पीन होता है जिसमें से दो पीन होता है पावर के लिए एक वीसी सी एक ग्राउंड वीसी में आपको 5 बोल देना परेगा और ग्राउंड पर आपको ग्राउंड देना परेगा ना मारां लाट आपको 31 तो इसके बाद तीन अपको मिल जाएगा जिसमें से क्लोक्व險 राप नशो को कनेक्ट हो का एन ट्मर्ण परन कि अभी लैप्टोप या डिक्स्टप के साथ करेंगे और जो कि इसका एड़नो कोड़ है उसको अपलोड करेंगे कि अभी क्लॉक पुरा डेडी होगी आप देख सकते कि यहां पे क्लॉक मतलब देखने के लिए स्टार्ट हो गया मनलों यहां पर जो टाइम है वो देखा रहे तो इसमें टाइम भी दिखा रहा है मतलब आवार्स मिनिट और इसके साथ साथ सेकिन्स भी जब देख पाएंगे और इसमें और एक उप्टन है इसमें आप बाइडनेस को कौम ज़्यादा कर सकते और इसके साथ साथ आपका जो डेट है और डेट भी आप देख सकते तो मीडिल वाला बॉटन डावने थे बादी आप डेट को देख पाएंगे तो दोस्तों इसका जो एंडर नो कोड है और डाग्राम है आपको डेस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा और ये वीडियो आपका चलाए तो प्लिस लाइक कर दीजे आपका दूस्तों के साथ सेयर कर दीजे और इसी थारा वीडियो देखने के लिए प्लिस मेरा चैन को सब्सक लिए भीडियो आपका दो आपका दोस्तों को सब्सक्रिए आपका।